हेलो दोस्तों और वेलकम बैक आपके अपने चैनल अकाउंट्स एडवाइज में तो दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि हम अपने डेटर के लिए क्रेडिट लिमिट कैसे सेट कर सकते हैं टैली प्राइम में तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अकर का वीडियो तो दोस्तों credit limit जो हम अपने debtors को देते हैं उससे हमें benefit क्या होता है माल लीजिए अगर आपका कोई debtor debtor है जिसको आप sale करते हैं और वह आपका timely payment नहीं करता है ठीक है अगर आपका एक debtor है मालीजिए आपका debtor है वह आपको आप उसको sale करते हैं 10,000 का और आप सोचते हैं कि आप 15 days में वह आपका payment कर दे ओके बट अगर 15 days में payment नहीं करता तो आप यह चाहेंगे कि आप 15 days के बाद जब तक को payment नहीं करता आप उसको कोई भी प्राइम में आज तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हमें एक debtor का ledger बना लेते हैं मैं आपको ledger create करके दिखाती हूं create करने के लिए हमें जाना होते है create पे या फिर सी आप प्रेस कर सकते हैं then ledger चलिए हम यहाँ पे एक राम का ledger बना लेते हैं सम्मान लिजी कि राम हमारा debtor है राम हमारा एक debtor है उसके बाद आपको यहाँ पे देखे यह एक option आएगा specify credit limit अगर यह option आपको यहाँ पे show नहीं कर रहा है तो आपको जाना है F12 पे F12 पे जाने के बाद यहाँ पे आपको एक option मिरेगा call provide credit limits ओके आपको यह option कर देना है yes yes करने के बाद आपको करना है screen को save by control A control A करने के बाद आपको यह option यहाँ particular ledger पे highlight होके आएगा specify credit limit का मान लीजिए अब मैं बोल देती हूं कि राम को मुझे 20,000 से जादा की जो transaction है वो नहीं करने ही okay जब तक वो 20,000 रुपे मुझे नहीं देदेगा पर एक particular invoice के तो मैं उसको 20,000 से जादा की transaction नहीं करना चाहती तो मैंने यहाँ पर 20,000 रुपे सेट कर दिया और यहाँ पर है override credit limit using post-dated transactions पोजटे ट्रांजेक्शन के यह जो हमारी पोजटे ट्रांजेक्शन होती है उसके लिए अगर हम override करना चाहते है नहीं पर इस वीडियो में post-dated के बारे में नहीं पढ़ते हैं तो यह option हम skip कर देते हैं okay बाकी हम ledger को कर देते हैं Ctrl A करके save okay चलिए अब हम मैं आपको एक entry बना के दिखाती हूं देखिएगा जब हम entry बनाएंगे और अगर यह entry का amount हमारे 20,000 से उपर जाएगा तो tally हमें एक error message देदेगा कि आप इस particular ledger के लिए 20,000 से उपर की limit नहीं बना सकते हैं सबसे पह प्रेट भी प्रेस कर सकते हैं तो सबसे पहले हमें लेना है पार्टी का नेम जो की है राम ओके यह details हम कर देंगे save यह हमारी पार्टी की details आ गई हमने कर दी save ओके हम इसका change mode कर लेते हैं item invoice by control H यह देखिए यहाँ पर आपको क्या show होगा यहाँ पर इसकी credit limit हमें यहाँ प एक लेजर आइटम बना देती हूं by all to see मैंने आइटम 1 बनाया है यहाँ पर यह primary में लिया मैंने हाँ पर इसकी unit create कर दी numbers की numbers okay accept applicable कर दिया मैंने इस पर ठीक है अब मैंने मान लीजिए हाँ पर मैंने quantity डाल दी 21 की rate डाल दिया मैंने 10,000 अभी देखें यहाँ पर कितना हमारा हो गया है यह rate में mention कर देती हूं यहाँ पर 1000 कर देती हूं okay तो हमारी यहाँ पर total amount कितना आ रहा है भी 21,000 का जो की हमारी specific credit limit से जादा को हो चुका है ठीक है अब यहाँ पर हमें के ले लेते हैं sales का ledger sales account that's all इसको हमें save कर देना है sales ठीक है अब यहाँ पर हमारा 21,000 हो गया है यहाँ पर अभी मैं कोई suggestive amount है ही लगा रही हूं okay यह हमारा 21,000 हो गया चलिए अब हम इसको accept करके देखते हैं कि टैली हमें इसे accept करने देगा या फिर नहीं यह देखे हमें जो यहाँ पर last में एक एरर दिखा देगा क्योंकि उपस credit limit of RAM 20,000 exceeded current amount is 21,000 यानि कि यह entry हमें टैली accept नहीं करने देगा क्योंकि हमारी limit है हमारी specific limit से अपर हो रही है 20,000 से 1,000 ज्यादा की हो रही है तो इस तरीके से आप आपके जो particular party है जिसको आपको लगता है कि यह अपनी current payment करें उसकी बाद ही हम इने payment करें तो आप उन particular ledgers पे उनकी credit limit सेट कर सकते हैं अपने according और उसकी according आप entry टैली में कर सकते हैं ठीक है दोस्तों तो आज की वीडियो में बस इतना ही I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपके अगर कोई कि भी query हो वीडियो से regarding तो आप में comment box में type कर सकते हैं धन्यवाद दोस्तों